स्वामी जी अब हम थोड़ी बात जो है वहाँ इसी से जुड़ी हुई बात करते हैं जो आपने पुर्शाद की बात कही देखिए हर वक्ति कहता है और हर वक्ति चाहता है हर वक्ति करता है कि मैं अधिक से अधिक पुर्शाद करके और विश्व का नंबर वन बन जाओं उसके लिए वो आपा धापी करता है ये करता है वो करता है फैक्टरियां लगाता है जिस जिस लाइन का व्यक्ति होता है उस उस लाइन की वो बात करता ह तो मैंने आपके मुकार विंच से कई बार सुना है रियल पुर्षार्थ और रियलेटिव पुरषार्थ तो जो विक्ति ऐसा कहता है, ऐसा करता है इन दोनों को कौन सी स्रेणी के अंदर ढाला जाएगा अगर ये रियलेटिव पुर्षार्थ में आता है तो पिर रियल पुर्शार्थ का है और रियल पुर्शार्थ में किस तरीके से मुक्ष मार के अंदर, मुक्ती के मार के अंदर साहिक होता है तो कृपया रिलेटिव और रियल पुर्शार्थ को आप बहुत थोड़ा गेरा ही से खुला कीजिए ताकि एकदम क्लियर हो जाओ है देखो रियल पुर्शार्थ और डिलेटिव पुर्शार्थ रिलेटिव पुर्शार्थ वो अग्यानता से होता है रिलेटिव पुर्शार्थ का मतलब होता है मन वचन काया को मैं चलाने वाला हूँ और वो जो क्रिया करता है उसी को मैं पुर्शार्थ मानता हूँ इसमें ग ऐसे सामने वाले विक्ति को भी इसी प्रकार से आप देखते हैं कि जो किसी विक्ति ने मेरे को help किया है तो उन्होंने अच्छा किया है और गलत वेवार किया है तो उन्होंने गलत वेवार किया है ऐसा हम मानते हैं ये relative पुरसार्थ है relative पुरसार्थ से पाप अपने बनते हैं, राजबेस बनते हैं, कर्म बनते हैं और जनम बनते हैं तो रिलेटिव पुरसायर्थ को हम अगर रियल पुरसायर्थ की और ले जाना चाहें तो आप कर सकते हैं क्योंकि रिलेटिव पुरसायर्थ जो होता है वो मनवचन काया की क्रिया के साथ जुड़ा है और रियल पूरसार्थ है वो तो द्रश्टी के साथ जुड़ा है तो मनवचन काया की कोई भी क्रिया के समय आप आपके द्रश्टी का उपयोग करोंगे कि मनवचन काया की अवस्ता, मात्र, कुदरती रतना है तो यह रियल पुर्षार्थ हो गया और मैं मनवचन काया से मुक्त ऐसा सुधात्मा हूं तो रियल पुर्षार्थ और रिलिट्व पुर्षार्थ में अंदर क्या है मनवचन काया से जो कुछ भी होता है मुग कुदरती रचना होने के नाते फिर भी हम इसको पुरसात मानेंगे तो वो रिलेटिव पुरसार थे जिनका फल कुद्रत पाप और पुन्य के रूप में देती है और रियल पुरसार जो होते हैं उसका फल पाप पुन्य ने देते हैं क्योंकि रियल पुरसात का मतलब होता है ये मनवचनकाया और इसकी अवस्ता को कुद्रती कानून के रुप में समझना है तो कुद्रती कानून तो ये कहता है कि हम मनवचनकाया से मुक्त ऐसे सुधात्मा है और मनवचनकाया की अवस्ता मात्र कुद्रत रत्मा है अगर यही देखोंगे तो आपकी जो देश्टी है एक दम हंडेट पर्सें स्टेबल हो जाएगी और आपके जीवन के अंदर वास्तों में दिया दियासे से मुक्तिता की अनुभूति पाऊंगे आज तक हमने जो भी क्रिया किया मन से बचन से काया से इसको ही हमने पुर्शार्थ माना और इसलिए हमारे जीवन में कन्फूजन बना रहा हला कि पुर्शार्थ का भाग स्वतंत्र होना चाहिए और पुर्शार्थ वो भाव की बात है वो द्रश्टी की बात है वो क्रिया की बात वास्तों में नहीं हो सकता है, फिर भी हम कहीं अवतारों से इसी पुर्शार्थ को रियल पुर्शार्थ के रूप में नहीं समय पाये थे, और संजोग के आधिन, एन्वायर्मेंट के आदिन हमने रियल रिलेटिव पुर्शार्थ को ही रियल पुर्शार्थ पा रहा था और कहीं अवतारों से जनम मरण के चकर से भटक रहे थे अज्यानता के साथ जैसे जैसे ही विज्ञान समझ में आया आएगा अज्यानता निकलती जाएगी और जैसे जैसे जैसे अज्यानता निकलती जाएगी आपका डेवलोप्मेंट बरता जाएगा जैसे जैसे डेवलोप्मेंट बरता जाएगा आत्मविश्वास पढ़ेगा रियल सेल्प कॉन्फिदेंस जैसे जैसे आत्मविश्वास पढ़ेगा इतना आप मनवचन का या उनकी अव के साथ जुड़ा है और रिलेटिव पुरसार्थ हैं वो मनवचनकाया के साथ जुड़ा है मगर वो अज्ञानता के आधार से उसको पुरसार्थ मानते हैं वास्तमा मनवचनकाया की कोई भी क्रिया को हम पुरसार्थ नहीं मान सकते हैं वो ही तो खुद्रत रतना है मगर पु पुरसात क्या है और माना हुआ पुरसात क्या है या तो रिलिडियो पुरसात क्या है वो प्यथार्त फोर्म में समझेने की कोशिज करेंगे प्रहत्न करेंगे और एक जिन हम सही पुरसार्त सही मारने में करेंगे और हम भास्तों में मुक्ति के मार्ग में आगे बढ़ेंगे यही मेरी आप सब को नम्र बिन्नतिके हैं, कि कैसे भी करके, ओविज्ञान को सुनते रहोंगे, सुनते रहोंगे, सुनते रहोंगे, दीरे दीरे सभी प्रकार का जो विज्ञान है, वो चौकर्दम से, चारों और से आपको समझेना मिलेगा आई हम सब कही आध्या प्रिज्ञान को और गौर्दरश्ट्री से समझेने की कोस्टिस करें